Hello everyone, I hope you all are doing great. मैं हूं Aditi और स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। गाइज, आज के वीडियो में हम जो दो advanced english के स्ट्रक्चर्स सीखने वाले हैं उनकी मदद से हम कुछ ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस को इंग्लिश में बोलना सीखेंगे, जैसे कि अपनी सलाह अपने पास रखो, अपना ज्ञान अपने पास रखो, कहने के लिए कुछ नहीं है, बैठने के लिए कोई जगह नहीं थी। दोनों ही स्ट्रक्चर्स बहुत ज़्यादा यूजफुल हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के पहले वाले स्ट्रक्चर से, जिसके रूल के अकॉर्डिंग सबसे पहले कीप आता है, जिसका मतलब ऐसे सेंटेंसेस में होता है रखो। इसके बाद आता है ऑब्जेक्ट, जिसमें हम उस चीज़ को मेंशन करते हैं जिसको अपने पास ही रखने के बारे में हम अपने सेंटेंस में बात करते हैं। इसके बाद टू आता है और लास्ट में आता है योरसेल्फ। ये जो योरसेल्फ है ये है पजेसिव प्रोनाउन। पजेसिव प्रोनाउंस कौन से होते हैं? जैसे कि myself, yourself, himself, herself, ourselves, themselves, ये सब होते हैं पजेसिव प्रोनाउन। यहाँ पर हम सिर्फ योरसेल्फ का यूज़ इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ऐसे सेंटेंसेस में हम वन ऑन वन बात करते हैं, मतलब जिसके बारे में हम बात करते हैं उससे डायरेक्टली बात करते हैं, इसलिए योरसेल्फ का हम यहाँ पर यूज़ करेंगे सिर्फ। चलिए कुछ एग्जाम्पल्स देखिए इस पर बेस्ड, जिससे आपको इसका मीनिंग पूरी तरह से समझ में आ जाएगा। अपनी सलाह अपने पास रखो। Keep your advice to yourself. Keep your advice to yourself. यहाँ पर देखिए रूल के अकॉर्डिंग हमने स्टार्टिंग की है सेंटेंस की कीप से। इसके बाद your advice आया है जो कि यहाँ पर ऑब्जेक्ट है। इसके बाद टू आया है और लास्ट में आया है योरसेल्फ। नेक्स्ट वाला एग्जाम्पल देखिए, अपना ज्ञान अपने पास रखो। Keep your knowledge to yourself. Keep your knowledge to yourself. अपना भाषण अपने पास रखो। Keep your speech to yourself. Keep your speech to yourself. अपना अंधविश्वास अपने पास रखो। Keep your superstition to yourself. Keep your superstition to yourself. अपना सामान अपने पास रखो। Keep your stuff to yourself. Keep your stuff to yourself. So guys, ये था पहला वाला स्ट्रक्चर आज का, जो कि आपको होपफुली बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं आज का सेकंड वाला स्ट्रक्चर, जिसके रूल के अकॉर्डिंग सबसे पहले आता है देयर, जिसको ऐसे सेंटेंसेस में हम as an introductory subject use करते हैं गाइज, क्योंकि ऐसे सेंटेंसेस में सब्जेक्ट क्या है वो क्लियर नहीं होता।
इसके बाद इज़ या वॉज में से कोई एक हेल्पिंग वर्ब आती है सेंटेंस के टेंस के अकॉर्डिंग। प्रेजेंट टेंस का सेंटेंस है तो इज़ आता है और पास्ट टेंस का सेंटेंस है तो वॉज आता है। इसके बाद आता है नो, क्योंकि ये सेंटेंसेस हैं नेगेटिव के सेंस में। इसके बाद ऑब्जेक्ट आता है जिसमें उस चीज़ को हम मेंशन करते हैं जिसके न होने के बारे में हम अपने सेंटेंस में बात करते हैं। इसके बाद टू आता है और लास्ट में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखिए इस पर बेस्ड, जिससे आपको इसका मीनिंग बहुत अच्छे से समझ में आ जाए। कहने के लिए कुछ नहीं है। There is nothing to say. There is nothing to say. यहाँ पर देखिए रूल के अकॉर्डिंग सेंटेंस की स्टार्टिंग हुई है देयर से। इसके बाद is helping verb आई है क्योंकि प्रेजेंट टेंस का सेंटेंस है। इसके बाद नथिंग आया है। नो और ऑब्जेक्ट का जो थिंग है इनको हमने आपस में जोड़ दिया है नथिंग। इसके बाद टू आया है और लास्ट में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आई है सेंटेंस के अकॉर्डिंग से और हमारा सेंटेंस हो गया है कंप्लीट। नेक्स्ट वाला एग्जाम्पल है, बैठने के लिए कोई जगह नहीं थी। There was no place to sit. There was no place to sit. यहाँ पर देयर के बाद वॉज हेल्पिंग वर्ब का यूज हुआ है क्योंकि सेंटेंस पास्ट टेंस में है। पीने के लिए कुछ नहीं है। There is nothing to drink. There is nothing to drink. पकाने के लिए कोई सब्जी नहीं थी। There was no vegetable to cook. There was no vegetable to cook. यहाँ पढ़ने के लिए कोई किताब नहीं है। There is no book to read here. There is no book to read here. So guys, ये थे इस वीडियो के दो advanced english के स्ट्रक्चर्स जो कि मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गए होंगे और याद भी हो गए होंगे। तो अब इन्हीं दो स्ट्रक्चर्स पर बेस्ड ये दो सेंटेंसेस हैं जिनको आप ट्रांसलेट कीजिए। कमेंट करके मुझे इनका आंसर ज़रूर दीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे आपको रोज़ आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस बिल्कुल टाइम पर मिलेंगी। चलिए अब हम मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।